हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एकदम अलग तरीके की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे आप अगर एक बार बनाकर ट्राई करेंगे ना तो बार बार ऐसे ही बनाना चाहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम नूडल्स को उबाल लेंगे। इसके लिए किसी बर्तन में पानी उबालेंगे। तो जैसे ही पानी में अच्छे से उबाल आने लगेगी तब हम इसमें आधा चम्मच नमक और एक चम्मच तेल डाल देंगे। अब इसके बाद इसमें हम नूडल्स डाल देंगे। तो आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उस हिसाब से नूडल्स ले सकते हैं। तो यहाँ पर नूडल्स को उबालते समय इसे तोड़ कर ना डालें, जैसे जैसे सॉफ्ट होती जाएगी धीरे धीरे पानी में एडजस्ट हो जाएगी। तो ऐसे इसे घुमाते रहेंगे जिससे कि ये सॉफ्ट होते हुए पानी में अच्छे से डूब जाए। तो ऐसे ही हम नूडल्स को छः से सात मिनट तक अच्छे से मीडियम फ्लेम पर उबालेंगे जिससे कि नूडल्स अच्छे से पक जाए। तो ऐसे इसे चलाते रहेंगे जिससे कि ये नीचे से चिपके नहीं। और यहाँ पर नूडल्स जो है आप देख सकते हैं अच्छे से उबल गई हैं। तो इसे चेक करने के लिए हम एक नूडल्स को हाथ से तोड़ के देखेंगे, अगर ये आसानी से टूट रही है तो इसका मतलब नूडल्स अच्छे से पक गए हैं। तो हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और नूडल्स को छान कर इसको ठंडे पानी से धुल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने नूडल्स को छान लिया और उसके बाद इसे ठंडे पानी से अच्छे से धुल लिया है। तो ये पूरी तरीके से ठंडे हो गए हैं। अब हम इसे पाँच से दस मिनट तक पंखे के नीचे रख देंगे जिससे कि इसका जो पानी है वो सूख जाए। और उसके बाद हम एक कढ़ाई में मीडियम फ्लेम पर तेल को गर्म करेंगे। जैसे ही तेल जो है अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें जो हमने नूडल्स उबाल के रखे थे वो ऐड कर देंगे और नूडल्स को अच्छे से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। तो नूडल्स को हम मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे और आप देख सकते हैं कि नीचे से अच्छे से फ्राई हो गया। तो ऐसे ही हम पलट पलट कर इसे सब तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इन्हें फ्राई करने में लगभग सात से आठ मिनट तक का समय लगता है। तो ऐसे इन्हें पलट पलट कर चारों तरफ से अच्छे से फ्राई करेंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे कि नूडल्स का कलर जो है चेंज होने लगा है, साथ ही क्रिस्पी भी होने लगे हैं। तो लगभग तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि नूडल्स का कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो ऐसे ही इन्हें फ्राई करेंगे जब तक कि नूडल्स का कलर जो है अच्छे से चेंज नहीं हो जाता। और जैसे ही नूडल्स का कलर एकदम गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, तब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और नूडल्स को छान लेंगे। तो नूडल्स को छानने के बाद आप इसे किसी पेपर पे या किसी नैपकिन पे रख दें जिससे इसमें जो भी एक्स्ट्रा ऑयल हो वो निकल जाए। अब इसके बाद हम उसी कढ़ाई में जो भी बाकी बचा तेल है उसे खाली कर लेंगे और इसमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब तेल डालकर इसे हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म करेंगे। और जैसे ही तेल जो है अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक ऐड करेंगे। इसे 10 सेकंड तक हाई फ्लेम पर पकाएंगे। इसके बाद इसमें दो हरी मिर्च को बीच से काट कर ऐड करेंगे, साथ ही प्याज ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक प्याज लिया है और उसे ऐसे लच्छों में कट कर लिया है। अब इन्हें भी हम हाई फ्लेम पर एक मिनट तक पकाएंगे जब तक कि प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट नहीं हो जाता। और जैसे ही प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें बाकी की सब्जियां ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने गाजर, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी लिया है। इसे एक से दो बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसमें एक चौथाई चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए एक मिनट तक हाई फ्लेम पर भूनेंगे जिससे कि सब्जियां थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएं। और जैसे ही सब्जियां थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएंगी तब हम इसमें आधा चम्मच के करीब ग्रीन चिली सॉस, डेढ़ चम्मच के करीब टोमेटो केचप और एक चम्मच के करीब सोया सॉस ऐड करेंगे।
अब यहाँ पर गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही सारे सॉसेज जो हैं सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और इसके बाद जो हमने नूडल्स फ्राई करके रखे थे वो इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने नूडल्स को थोड़ा सा क्रश कर लिया है, इसे इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हमारे नूडल्स bhel जो है बनकर एकदम तैयार है। आप देख सकते हैं देखने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं। लास्ट में हम इसमें एक चम्मच के करीब विनेगर ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैं ऐड करना भूल गई थी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हमारी नूडल्स bhel जो है बनकर एकदम तैयार है। अगर आपके पास स्प्रिंग अनियन है तो लास्ट में इसके ऊपर से थोड़े से स्प्रिंग अनियन भी डाल सकते हैं और उसके बाद इसे सर्व कर सकते हैं। तो आप ये रेसिपी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे कि नई वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें।